Welcome friends self अध्ययन पर। वीबीए के अंदर लास्ट वीडियो में हमने एक छोटा सा प्रोजेक्ट देखा था जिसमें हम मल्टीपल शीट्स के डेटा को कॉपी करते हैं विद हेडर और विदाउट हेडर, और ऑफसेट फंक्शंस के यूज़ को हमने देखा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप पहले वो वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद हम आगे पढ़ते हैं। आज की क्लास का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा इनपुट बॉक्स और मैसेज बॉक्स के बारे में। वैसे हम इसको मैसेज बॉक्स को आगे और डीपली देखेंगे, फिलहाल हम यहाँ पे एक छोटा सा इंट्रो देख लेते हैं कि कैसे हम इसको यूज़ करेंगे। सपोज़ हमारे पास कुछ हेडर हैं और उन हेडर्स को हम एक इनपुट बॉक्स के ज़रिए यहाँ पर वैल्यू पास कराना चाहते हैं। सबसे पहले हमसे यूज़र के द्वारा पूछा जाएगा कि क्या आपको डालना है, नेम डालना है, वो हम नेम में यहाँ पर पेस्ट करा देंगे जो भी इनपुट बॉक्स के अंदर हम डालेंगे। इसी तरीके से डेजिग्नेशन पे डेजिग्नेशन और सैलरी पे सैलरी। सबसे पहले हमें वेरिएबल्स को डिक्लेयर करना है। Name as a string, string मतलब ग्रुप ऑफ कैरेक्टर। डेजिग्नेशन भी हमारा क्लर्क, टाइपिस्ट स्ट्रिंग फॉर्मेट में ही रहेगा। सैलरी हमने लेना है इंटीजर फॉर्मेट में, रियल नंबर में। अगर आपको लगता है कि डेसिमल में हो सकता है तो आप ये इंटीजर की जगह डबल भी यूज़ कर सकते हैं। इनपुट बॉक्स फंक्शंस को हमें यूज़ करना है। ये यूज़र डिफाइंड मैसेज है, आप जो मैसेज देना चाहें वो दे सकते हैं। ऐसा नहीं है कि यही मैसेज आपको बार बार यूज़ करना है। आप अपने तरीके से अपने कस्टम मैसेज को यहाँ पर डाल सकते हैं इनपुट बॉक्स के अंदर और उनकी वैल्यूज़ को असाइन करा सकते हैं जो भी आपने पर्टिकुलर ऊपर वेरिएबल्स डिक्लेयर करे हैं। अब उन्हीं वेरिएबल्स को हमें रेंज पर पेस्ट कराना है। आपने देखा होगा पिछली वीडियो में हमने रेंज को देखा था, रेंज पे सिलेक्शन कराना, और यहाँ पर हम देख रहे हैं रेंज पे वैल्यू डलवाना। अब वैल्यू जो भी आपने वेरिएबल असाइन किए हैं उसके थ्रू आप उन पे पास करा रहे हो और अपने एक किसी भी कस्टम मैसेज को आप वहाँ पर शो करा सकते हो। इसी चीज़ को मैं आपको प्रैक्टिकली एक बार करके दिखा देता हूँ, उसके बाद आने वाले वीडियोस में हम मैसेज बॉक्स के बारे में और भी डिटेल में जानेंगे, इनपुट बॉक्स के बारे में भी और भी डिटेल में जानेंगे। बस एक बार इसका एक छोटा सा इंट्रो देख लेते हैं। तो Excel शीट के अंदर हमें वीबीए कोड करने के लिए ऑल्ट एफ इलेवन को प्रेस करना है। आप चाहें तो हेडर रो भी फर्स्ट टाइम में डाल सकते हैं। सपोज मैं यहाँ पर एक मैक्रो ले लेता हूँ इंसर्ट के अंदर से, और यहाँ पर सब के अंदर डिफाइन करते हुए इनपुट डेटा नाम का एक फंक्शन बना लेते हैं। सबसे पहले हमें कर्सर को रखना है ए वन के अंदर और यहाँ पर सिलेक्ट कराना है, और इसके अंदर जो वैल्यू हमें डालनी है ए वन के अंदर वो हमें वैल्यू रखनी है नेम। इसी तरीके से आ, नेम हमें ऐसे नहीं देना, डबल इन्वर्टेड में देना है, क्योंकि ये हमारा एक स्ट्रिंग टाइप है, कोई वेरिएबल हमने नहीं लिया है अभी, हमने डिफाइन कराना है string name age city. A one की जगह मैं यहाँ पे कर देता हूँ बी वन, और नीचे की तरफ कर देता हूँ C one, name age city. Suppose मुझे तीन चीज़ डालनी है। नेम हमारा होगा डिक्लेरेशन स्ट्रिंग में, एज हमारा होगा डिक्लेरेशन इंटीजर में, और सिटी हमारा डिक्लेयर होगा स्ट्रिंग में। अब यहाँ पर आप लोकल वेरिएबल की हेल्प से भी देख सकते हैं। यहाँ पर हम जब भी इसको डिफाइन करेंगे, जैसे F8 मैंने प्रेस किया और आप देखेंगे कर्सर हमारा गया, नेम की वैल्यू यहाँ पर असाइन हो गई है, एज की वैल्यू यहाँ पर असाइन हो गई है, मतलब स्ट्रिंग जो हमने डाला था, और सिटी। अभी नेम एज सिटी हमने कुछ यूज़ नहीं करा है, हमने सिर्फ डिक्लेयर किया है। तो यहाँ पर मैं inputbox ले लेता हूँ। मैंने नेम ऊपर डिफाइन किया हुआ है, inputbox के अंदर मैंने एक मैसेज डिफाइन कर दिया है, एंटर नेम, या नेम के बाद मैंने तीन चीज़ें और डलवानी है, टोटल तीन चीज़ें, नेम एज सिटी। मैसेज हम कस्टमाइज कर सकते हैं, नेम एज सिटी। अब जो मैं ये वैल्यू यहाँ पर inputbox के थ्रू पास कराऊंगा, मैं हाथों हाथ यहाँ पर इसको डलवाना चाहता हूँ या आखिरी में डलवाना चाहता हूँ। सपोज मैं आखिरी में डलवाना चाहता हूँ, तो हमें क्या करना है, रेंज सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ए टू को सिलेक्ट कराना होगा, क्योंकि हमें उस जगह पर जो वैल्यू डलवानी है, मैं सीधा ही वैल्यू पास करा लेता हूँ, सिलेक्ट कराने की ज़रूरत है ही नहीं। उस रेंज पर मैं नेम की वैल्यू डलवाना चाहता हूँ, बी वाली जगह पर मैं एज की वैल्यू डलवाना चाहता हूँ और सी टू पर मैं सिटी की वैल्यू डलवाना चाहता हूँ। और यहाँ पर हम मैसेज दिखा देते हैं, डेटा अपडेट सक्सेसफुली। तो ये हमने एक कस्टमाइज मैसेज डाल दिया। अब सिंपल मैं आपको एक रन करके दिखाता हूँ। सीधा F5 मैं यहाँ पे दबा देता हूँ। inputbox की स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, F5 सीधा रन कर देते हैं। यहाँ से पूछा जा रहा है एंटर नेम, मैंने ले लिया कमल, एज 21, सिटी दिल्ली। आप देखेंगे डेटा अपडेट हो चुका है, बट इसमें एक एरर है। वो एरर क्या है वो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि उस एरर का सॉल्यूशन कैसे करेंगे, क्योंकि कभी भी हम कोड करेंगे, ऐसा नहीं कि हमने कोड किया है वो सक्सेसफुली रन हो। उसको जब भी हम डेबग करते हैं कुछ एरर्स ज़रूर होती हैं। वो एरर्स क्रिएटर को तो पता होती है, बट यूज़र्स को जितना दिखाया जा रहा है उतना ही उसे समझ आता है।
तो मैं चाहता हूं कि आप बताएं मुझे कि इस कोड में क्या एरर है और कमेंट बॉक्स में मुझे उसके बारे में क्लियर करें। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में उसका सॉल्यूशन बताऊंगा और कैसे हम एरर रेक्टिफाई करते हैं, एरर को ठीक करते हैं, वो भी हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। और भी बहुत सारे कोड प्रोजेक्ट VBA के अंदर आने वाली वीडियोस में हम सीखने वाले हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।